मुझे व्लोग और इस समय नवराद का टाइम चल रहा है कर दोस्तों ने मुझे पूछा कि गाड़ी समय खरीदी जा सकती कि नहीं क्या रहती है और खासकर ही डुएट को डेस्टीनी के बारे में मुझे से कई लोगों ने राय ली तो डेस्टेनी का मैंने अभी तक टेस्ट ड्राइव नहीं किया है और लेकिन फीचर जाने की कोशिश की तो फीचर डेस्टेनी के बहुत अच्छे है 125cc का इंजन है स्ट्रॉंग बॉड़ी है जैसी डुएट है सेम वैसे है मेरा एक रिव्यू पहले ही डुएट पर आ चुका है तो करेंटली मेरी जो डुएट है उसने 20,000 km कवर कर लिए हैं और बहुत सक्सेस्फुल 20,000 km कवर किये हैं हाँ बीच में कुछ एक दिक्कत आये थी जब मेरी गाड़ी 20 तू 25 देस तक सर्विस सेंटर पर खड़ी रही तो उसमें जो दिख कर थी वो कार्बूरेटर को लेकर दिख कर थी असल में बीच्व फोर्ट चुछ इंजिन होता है उसके कार्बूरेटर में जो अर्जेस्टर तो उसमें एयर फिल्टर था तो उसका अरजस्मेंट उन्होंने कर दिया था तो इससे वज़े से गाड़ी रास्ते में बंद हो रही थी और फ्यूल पाइप में कार्बन मजम रहता तो सर्विस हेंडर ने कुछ आनाकानी की लेकिन जब मैंने इंके टॉप मैंजमेंट से बा अच्छी गाड़ी है स्पीड में 80 किलोमेटर 100 किलोमेटर की स्पीड में गाड़ी वाइबरेट नहीं करती है जो सबसे खास बात इस चीज़ की असल में मेरी गाड़ी 16657 किलोमेटर दिखा रही है तो गाड़ी का स्पीड मेंटर खराब हो गया था तो गाड़ी ने अभी 20,000 किलोमेटर कवर कर लिया है और 15,000 किलोमेटर का रिव्यू मैंने अराउंड 3-4 मंथ पहले दिया था तो हमको इस गाड़ी की खास बात है कि लॉंग रूट पर इसका संपेशन बहुत अच्छा काम करता है और गाड़ी जो कहते हैं ना कि जमीन से टच करके चलने चाहिए तो वैसे ही जमीन से टच करके ही गाड़ी चलती है तो इसके पेंट्स में कुछ खास फरक नहीं आया अभी तक पेंट्स नया का नया है गाड़ी का और हाँ जो में टॉपिक था बात करने का डूट को या नवरात के समय कोई भी गाड़ी खरीदने का और मेरा जो एक्सपीरेंस कहता है कि नवरात और दिवाली के टाइम आप गाड़ी ना खरीदें तो बैटर है क्योंकि आप एक बहुत अच्छे ओकेजन में अपनी गाड़ी खरीदे हैं तो उससे क्या होता है कि गाड़ी जब आपको खराब मिल जाती है आपको उसमें पता नहीं चलता है कि गाड़ी में क्या खराबी है तो आप सर्विस सेंटर जा जाके परशान हो जाते हैं गाड़ी को लेके त तो मेरा पर्सनल जो experience है मैं इस चीज़ पर कहूंगा कि आप नॉर्मल डेस पर गाड़ी खरीदिये और और गाड़ी को एकदम समझ के लीजिए कोई भी गाड़ी का review आपको उसके नए शोरूम पर खड़े हो के review को पर जज़ मत करिए जब तक गाड़ी का review कोई उसको चला क ना बता रहा हो सर्विस सेंटर में पार्ट जी इजली अविलेबिल हो जाते हैं कोई बहुत बड़ा issue नहीं होता है आज कल multiple service centers रहते हैं तो अगर आपको एक भी नहीं मिला तो आपको दूसरे मिल जाता है नहीं आपको बहुत दिक्कत हो रही है तो आप उस दिकत तक पार्स नहीं है उनसे आप जरूर बात करिए और उनको उस लेटर में मेंशन करिए कि मेरी काड़ी में यह दिकत है सर्विस इंटर वाले मुझे पार्ट नहीं दे रहे हैं तो टॉप मैंनेजमेंट उस चीज को समझता है और आपको वह आपको वह पार्ट एविलेबिल कराए तो फ्रेंड इसी साथ मुझे आ गया दीजिए अब मैं चलता हूँ अपने घर कि अग sürणी आपको वह वह आपको वह आ खार्ट नहीं ते खार्ट पार्ट